Welcome back to our channel guys. और आज हम बात करते हैं दो फ़ोन के बारे में, जो कि है एक तरफ है iQOO का Neo 6 और एक तरफ है Realme का gt Neo 3, और दोनों ही हैवी गेमिंग प्रोसेसर के साथ में आते थे।
और दोनों के दोनों ही चल रहे हैं लेटेस्ट अपडेट पे। मैं दिखा देता हूँ, ये है अपना GT और ये है iQoo Neo 6। GT की थोड़ी कंडीशन ख़राब है पर ठीक है, चलता है। और अब हम लोग करते हैं इस पहले सेटिंग्स को चेक कर लेते हैं, सेटिंग्स में कौन सा वर्जन दोनों फ़ोन में रन कर रहा है। तो आ जाते हैं हम लोग अपने फ़ोन के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद सिंपली आ जाते हैं अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में आने के बाद देखते हैं कि वो है eight two fifty six G B, आप लोग देख सकते हो। और डायमेंसिटी 8100 का जो चिपसेट आता था वो है। और इसमें है साथ ही पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, साथ में 16 मेगापिक्सल की सेल्फी और 50 मेगापिक्सल का एक मेन कैमरा और साथ में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ, और साथ में एंड्रॉयड 14 पे, ठीक है, 14 पे आने के बाद देख सकते हो लास्ट जो सिक्योरिटी पैचअप है वो 5 मार्च।
आ जाते हैं हम लोग को।
फाइनली अपने iQOO वाले डिवाइस पे, तो iQOO वाले में भी हम लोगों को मिल जाता है स्नैपड्रैगन 870 का प्रोसेसर जो 3.2 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड पे है। और इसमें भी एंड्रॉयड 14 जो लेटेस्ट अपडेट है वो इसमें रन कर रहा है, देख सकते हो आप लोग। और इसी के साथ हम लोगों को लेटेस्ट सिक्योरिटी पैचअप भी है। और इस सभी के बारे में करेंगे बातें बाद में, पहले हम मैं बता देता हूँ कि ये जो है दोनों फ़ोन ही हैं, एट टू, ये है एट टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है, और ये है एट वन ट्वेंटी एट। और दोनों के बीच में करेंगे एक स्पीड कंपैरिजन, मतलब कि आप देख सकते हो कि दोनों ही फ़ोन हेवी गेमिंग के लिए बने थे। और iQOO वाले में हम
64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और साथ में दोनों में ही 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है, जो अच्छे खासे फ़ोटोज़ क्लिक करके आप लोगों को दे देंगे।
और iQOO वाले में हम लोगों को मिल जाता है लगभग सैंतालीस सौ एम एच की बैटरी, जो डे टू डे लाइफ में ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस देती है। दोनों में सेम टू सेम डिस्प्ले है और सुपर एमोलेड डिस्प्ले है जिसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और 360 हर्ट्ज़ का एक टच सैम्पलिंग रेट भी है। तो और Realme वाले बोलते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंस ऑफ कलर्स भी शो करता है। तो इन सभी को करते हैं आप साइड और देखते हैं हम लोग इस फ़ोन के Antutu benchmark को रन करके कि जो फ़ोन है वो Antutu benchmark में कैसा स्कोर करता है। तो आ जाते हैं हम लोग अपने अपने Antutu benchmark में। Antutu benchmark को हमने क्लिक किया और देखो दोनों में सेम ही टाइम पर खुला है, लगभग थोड़ा सा डिफरेंस है। और करते हैं इसे टेस्ट, और टेस्ट के बाद देखते हैं कि अभी लेटेस्ट अपडेट में इन दोनों में कितना स्कोर करता है Antutu benchmark. और ये इसमें कौन स्पीड जाता है, दोनों ने लगभग सेम स्पीड पकड़ रखा है, अभी भी देख सकते हो आप लोग। इसके रियलमी के डिस्प्ले में हम लोगों को अलग से एक प्रोसेसर दिया जाता है, जिससे कंपनी वाले ने बोल रखा है, जिससे ये कलर्स जो है अच्छे तरीके से प्रोड्यूस करेंगे और हाई ग्राफिक्स के गेम भी अच्छे से इसमें चला पाएंगे ये, और अच्छे क्वालिटी में। तो फाइनली देख सकते हो आप लोगों को जो स्कोर आउटपुट दिखाई दे रहा है, ये हम लोगों का iQoo Neo 6 का लगभग 7,88,986, और यहाँ पर अपना रियलमी जो है बहुत ही तेज़ी से स्कोर किया है इसने, और ये लगभग 8 लाख से भी ज़्यादा इसने स्कोर किया है। और देख सकते हो आप लोग अपना जो स्कोर है रियलमी का वो है लगभग 826883, मतलब कि आप बोल सकते हो आईक्यू से ये लगभग 40,000 से भी ज़्यादा स्कोर कर रहा है। पर ये गेमिंग में क्यों नहीं इसे बीट कर पाता है, मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही थी। तो इस बार हम लोग टेस्ट करेंगे कि आपको अगर 60 एफ पी एस पे ही दोनों रन करते हैं या 90 एफ पी एस पर I Q run करता है, तो क्या इसमें ग्लिच जो होता है वो दिखाई देता है, यानी कि कुछ स्टटर या फ्रेम ड्रॉप हम लोगों को दिखाई देता है कि नहीं। तो वही करेंगे टेस्ट कि ये जो है फ़ोन कैसे परफॉर्म कर रहे हैं इस बार के नए अपडेट में BGMI वाले। तो मैंने यहाँ पर सिंपली कर दिया है BGMI open दोनों फ़ोनों में, और साथ ही क्लिक करेंगे और देखते हैं पहले क्लिक करके कि दोनों में से किस में ओपन होता है। दोनों सेम वाईफाई नेटवर्क पे भी कनेक्ट हैं। तो करते हैं क्लिक, 1 2 3, तो दोनों में क्लिक कर रखा है मैंने। और यहाँ पर high game engine turn on कर चुका है ये अपना रियलमी, और यहाँ पर अपना आईक्यू जो है कुछ पीछे चल रहा है। देखते हैं दोनों में से कौन सा जो पहले गेम को स्टार्ट कर लेता है। तो यहाँ पर आईक्यू या रियलमी, तो यहाँ पर मुझे लगता है तो यहाँ पर पहले आईक्यू ने पता नहीं कैसे बाय डिफ़ॉल्ट या कुछ अलग से इन लोगों ने सेटिंग कर रखी है, तो यहाँ पर आईक्यू ने बाजी मार ली है। और यहाँ पर देख सकते हो हम लोगों को अपना फ़ोन जो है कौन से ग्राफिक्स पर रन कर रहा है, मैं ये भी आप लोगों को एक बार शो कर देता हूँ। ठीक है, आ जाते हैं फ़ोन के सेटिंग्स में, यानी कि गेम के सेटिंग में आ गए हम लोग। आ जाते हैं ग्राफिक्स एंड ऑडियो पे। देख सकते हो दोनों में ही ऑप्शन है स्मूथ प्लस एक्सट्रीम का, ठीक है। पर मुझे ये बात समझ में नहीं आता कि जो मैंने देखा स्कोर वो यहाँ पर काम क्यों नहीं कर रहा। यहाँ पर देख सकते हो स्मूथ का साथ ये एक्सट्रीम प्लस दे रहा है आईक्यू हम लोगों को, और यहाँ पर ये जबकि 8 लाख से भी ज़्यादा स्कोर किया है इसने, तो स्मूथ प्लस एक्सट्रीम दोनों पे ये कर रहे हैं। और सेम ग्राफिक पे भी हम लोग यहाँ पर सेम देखते हैं, स्टाइल जो है उससे भी कर देते हैं हम लोग मूवी वाला, दोनों को सेम करके। और एक बार करते हैं गेम प्ले करके देखते हैं कि कितना ग्लिच होता है गेम में। लोगों ने फिर से एक नया गेम प्ले को किया है ऑन और यहाँ पर अपना मैच फिर से करते हैं स्टार्ट और बैटरी जो है 73% पे है और वहाँ पर हम लोग हो गए थे आउट और आउट होने के बाद रिकॉल भी होता है, पर मैंने देखा कि वहाँ पर हमारी थोड़ी नेटवर्क में इशू आ रही थी तो हम लोगों ने उसे बंद कर दिया उस मैप को। अब फिर से एक बार चालू करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो युद्ध है वो कैसा होता है। और उतर गए हम लोग अपने मैप में। मैप में उतरते समय हम लोग कहीं भी ग्लिच या स्टटर तो दिखाई नहीं दिया है और ना ही कोई प्रॉब्लम आई है। तो हम लोग देख सकते हो जो प्लेयर है यहाँ पर ये मार रहा है, एक को नॉक भी कर दिया इसने। और यहाँ पर देखते हैं अब आगे क्या होता है गेम में। एक गेम प्ले को करेंगे पूरा और इस गेम प्ले में देखेंगे कि हम लोग कितने देर तक रह जाते हैं और कितने देर तक एक गेम प्ले जो हम लोगों का चलता है।
फाइनली हम लोगों ने दोनों में ही रन करके देखा और जहाँ पर iQOO थोड़ा फ्लक्चुएट कर रहा था, यहाँ पर ये ट्वेंटी एम एस ना देके कभी फोर्टी तो कभी थर्टी और कभी कभी ट्वेंटी फाइव, यानी कंटिन्यू ये ट्वेंटी नहीं दे रहा था, ठीक है। और यहाँ पर रियलमी ने हम लोगों ने इसमें रन किया सिक्सटी एफ पी एस पे, तो यहाँ पर ये एकदम से एक्यूरेट चिपक कर चलता है वहीं पर, क्योंकि ये सिक्सटी तो सिक्सटी, सिक्सटी फाइव जाता है, उससे ज़्यादा ये ऊपर फ्लक्चुएट नहीं करता या सेवेंटी जाता है। और यहाँ पर iQOO जो है लगभग फोर्टी फोर्टी भी चल जा रहा था कभी एम एस, तो समझ सकते हो आप लोग फोर्टी फिफ्टी भी चला जा रहा था। ये मुझे समझ में नहीं आता ये नाइन्टी एफ पी एस प्ले करा के दे रहा है या फिर सिक्सटी एफ पी एस। तो सिंपली देखा जाए तो मुझे लगा कि परफॉर्मेंस वाइज दोनों में सेम ही गेम प्ले हो रहा था, पर iQOO जो है ट्वेंटी एफ पी एस को सही से मेंटेन नहीं कर पा रहा इस अपडेट के बाद, और अपना रियलमी जो है अच्छे से मेंटेन कर ले रहा था सिक्सटी एफ पी एस को लेटेस्ट अपडेट में, और अच्छी खासी गेमिंग करा के दे रहा था। और वीडियो करेंगे थोड़ा शॉर्ट क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। तो देखते हैं लास्ट में कितना बैटरी ड्रेन हुआ और कितना चला हम लोगों का फ़ोन और कितने अच्छे से गेम परफॉर्मेंस देता है ये।
तो फाइनली हम लोगों को दोनों में सेम ही बैटरी ड्रेन देखने को मिला। हम लोगों को जो iQOO phone में था उसमें लगभग 73% बैटरी थी जब हम लोगों ने गेम को चालू किया था अगेन, और ये 66% पे आके रुक गया, मतलब एक गेम प्ले हम लोगों ने पूरा कंप्लीट किया। और उसके बाद आ जाता है रियलमी पे, तो रियलमी का हम लोगों का जो फ़ोन चार्ज था वो लगभग 62% था और उसने लगभग 7% यानी कि 55% पे देख सकते हो ये आके रुक गया था। और बैटरी ड्रेन लगभग कि हम लोगों को 7% वो बैटरी दोनों ही सेम लूज़ कर रहे थे। और एक तरह से आप बोल सकते हो कि देखा जाए परफॉर्मेंस वाइज तो iQOO में भले ही हम लोगों को 90 एफ पी एस का सपोर्ट तो मिलता है, पर ये लगभग 40 एफ पी एस और थर्टी, ट्वेंटी, थर्टी के बीच में फ्लक्चुएट करते रहता है। और जो अपना Realme Gt Neo 3 था इसमें क्या है कि आपको ये 60 एफ पी एस पे तो मिलता है, पर क्या होता है कि जब ये जब गेम प्ले करके देता है तो लगभग ये 40 टू 60 के बीच में, कभी-कभी 64 जाता है। तो बोल सकते हो कि दोनों में अच्छी खासी गेम, गेम प्ले मिल जाती है और दोनों ही लेटेस्ट अपडेट पे है। तो आप बोल सकते हो कि अभी क्या चल रहा है फ़ोन में, तो दोनों ही 14 पे चल रहे हैं और दोनों की गेमिंग परफॉर्मेंस जो है बेस्ट है। और इसमें हम लोगों को पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है और इसमें 4700, तो दोनों में सेम ही बैटरी ड्रेन परसेंटेज भी देखने को मिला है। तो बोल सकते हो कि इन दोनों में कंपेयर किया जाए तो मुझे लग रहा है कि अगर आप 60 एफ पी एस के तौर से देखो तो ये 60 एफ पी एस ही सबसे अच्छा हो सकता है, क्योंकि ये 40 और 60 के बीच में चल रहा था और यहाँ पर जो 20 एफ पी एस था वो 90 एफ पी एस जो चल रहा था एम एस, और यहाँ पर ये मेंटेन नहीं कर पा रहा था, लगभग ये 20 और 45 के बीच में चला जा रहा था, कभी-कभी तो इसने 50 भी दिखाया। तो देख सकते हो आपको जो फ़ोन अच्छा लगे, मुझे तो बेटर लग रहा है यहाँ पर GT। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे और हेल्पफुल लगे तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।